हेलो फ्रेंड्स, आज हम Territorial Army के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि Territorial Army का एग्ज़ाम 26 सितंबर को कंडक्ट कराया जा चुका है। आज हम उसी के कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि Territorial Army में टू पेपर्स कंडक्ट कराए गए हैं, पेपर वन और पेपर टू। दोनों ही टू टू आवर्स के थे और टू आवर्स का इसमें गैप दिया गया था। ठीक है, तो फर्स्ट पेपर वन जो था उसमें हमको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने हैं और उसके हर एक सेक्शन में यानी फोर्टी फोर्टी परसेंट मार्क्स हर एक सेक्शन में लाने हैं, यानी ट्वेंटी मार्क्स आपको हर एक सेक्शन में लेकर आने हैं। ये सेक्शनल कट ऑफ आपको क्लियर करना ज़रूरी है। अगर किसी का सेक्शनल कट ऑफ क्लियर नहीं होता है तो उसका क्वालिफाई नहीं हो सकता है। ऐसी पेपर टू में भी आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने हैं और सेक्शनल कट ऑफ फोर्टी फोर्टी परसेंट यानी ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स आपको हर एक सेक्शन में लेकर आना है। ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स हर एक सेक्शन में लाना कंपलसरी है और पेपर वन में आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाना है और पेपर टू में भी आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाना है। तो ये इसका सेक्शनल कट ऑफ है। ठीक है, अगर आपका फिफ्टी सेक्शनल कट ऑफ आ रहा है सब में ट्वेंटी ट्वेंटी और फिफ्टी फिफ्टी परसेंट अगर आप इसका क्लियर कर रहे हैं तो आपका एग्ज़ाम क्लियर हो सकता है। यानी ओवरऑल आपको वन ट्वेंटी या वन फोर्टी के समथिंग मार्क्स आ रहे हैं अगर आपके टू हंड्रेड में से, तो आपका सिलेक्शन कंफर्म है। ठीक है, जिन लोगों के वन फोर्टी अगर सारे कट ऑफ क्लियर हो रहे हैं, सेक्शनल कट ऑफ क्लियर है, fifty percent paper one paper two में क्लियर है, तो आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो सकता है। ठीक है, तो ये तो बात हो गई एक्सपेक्टेड कट ऑफ की। अब हम इसमें देख लेते हैं तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसी है। तो इसका पहले रिटन एग्ज़ाम होगा, then इसका इंटरव्यू होगा, फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा और फिर उसके बाद इसकी मेरिट लिस्ट होगी। ठीक है, तो ये Territorial Army ऑफिसर्स की सिलेक्शन प्रोसेस है। तो आज हमने आपके साथ एक्सपेक्टेड कट ऑफ और सिलेक्शन प्रोसेस दोनों ही डिस्कस किया है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर, और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.